हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे सिंपल Cotton kurti की neck design. और इसके लिए मैंने सिंपल कुर्ती को कट कर लिया है, बैक भी और फ्रंट भी, और दोनों के अभी नेक हम बाद में बनाएंगे एक साथ में। तो इसके लिए मैंने नेकलाइन ले ली है, फ्रंट भी और बैक भी। जितनी आपको चौड़ाई लेनी है, जितनी आपको लंबाई रखनी है, आप ले सकते हैं। दोनों को हम राउंड शेप में ही बनाएंगे। और अब दोनों नेकलाइन को साइड करते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक ले लेंगे, जिसके ऊपर नेकलाइन को हम अटैच करेंगे। और एक्स्ट्रा फैब्रिक पे अच्छे से प्रेस करने के बाद दोनों नेक को हम इस तरीके से जोड़ेंगे, दोनों को अपोजिट साइड रखते हुए, और इसके किनारों को हाफ हाफ इंच दबाते हुए। अगर आपने दोनों साइड हाफ हाफ लेंथ ज़्यादा रखी है तो आप टोटल एक इंच दबाएंगे, नहीं तो आप मेरी तरह हाफ इंच भी दबा सकते हैं। और प्रेस से अच्छे तरीके से चौड़ाई नापते हुए इसको हम पेस्ट कर लेंगे। बाहर का एक्स्ट्रा फैब्रिक इस तरीके से कट करेंगे, हाफ हाफ इंच छोड़ते हुए, और इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे। मैंने यहाँ पे ग्लू का यूज़ किया, आप चाहें तो यहाँ पे सिलाई का भी यूज़ कर सकते हैं। सिलाई लगाते हुए आप इस तरीके से किनारे को दबा देंगे, चारों तरफ से हमें इसी तरीके से करना है गोलाई में। और सारे कपड़े को फोल्ड करने के बाद हमारे दोनों नेक कुर्ती पे जोड़ने के लिए रेडी हैं। नेक का अच्छे तरीके से सेंटर बना लीजिए दोनों तरफ से, ऊपर शोल्डर की तरफ से भी और लेंथ वाइज भी आप इसका सेंटर बना लेंगे तो आपको इजी रहेगा ये कुर्ती में जोड़ने के लिए। आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग से ये मुड़ गया है कपड़ा। और साढ़े छः इंच मैंने बैक साइड रखा है, तो यहाँ पे मैंने शोल्डर की मार्किंग कर ली है। साढ़े पाँच इंच लेंथ यहाँ पे मैंने फ्रंट नेक की की है। जो हम neck design बनाने जा रहे हैं उसमें आप हाफ इंच अपनी लेंथ ज़्यादा भी रख सकते हैं, क्योंकि neck design बनने के बाद ये थोड़ी शॉर्ट लगती है। डिज़ाइन के लिए यहाँ पे मैंने तिरछी पट्टी कट कर ली है। काफ़ी सारी पट्टियों का हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं, तो तीन पट्टी काफ़ी लंबी लंबी, कुल मिला के यहाँ पे लगभग डेढ़ मीटर यहाँ पे लेंथ बन जानी चाहिए। इससे बनाएंगे हम बारीक डोरियाँ। और अब कंट्रास्ट में लेंगे यहाँ पे सीधी पट्टियाँ। दो यहाँ पे पूरे अर्ज़ में मैंने लगभग बयालीस बयालीस इंच की दो पट्टियाँ मैंने यहाँ पे ली है। पट्टी लगभग सवा इंच या डेढ़ इंच चौड़ी है और इसको इस तरीके से बीचों बीच मोड़ेंगे और इसकी एक पट्टी तैयार करेंगे। हाफ इंच चौड़ी यहाँ पे हमें पट्टी रेडी करनी है। और पूरी पट्टी को इसी तरीके से सिलाई लगाते हुए अब अंदर से बिल्कुल बारीक कपड़ा आपको छोड़ना है, ज़्यादा एक्स्ट्रा फैब्रिक नहीं छोड़ना है। किनारे पे सुई से टाका लगा दीजिए और सुई को उल्टा करते हुए पूरी पट्टी की तरफ इस तरीके से निकाल दीजिए। अंदर से दूसरी साइड से निकालते हुए अब इसको खींचेंगे और अपनी पट्टी को सीधा कर लेंगे। कोई कोई इसके लिए टूल का भी यूज़ करता है, तो आप चाहें जिस तरीके से इसको सीधा कर सकते हैं। मैं यहाँ पे सुई का इस्तेमाल कर रही हूँ। नेक की डेप्थ आप देख चुके हैं और नेक की हमने चौड़ाई रखी है साढ़े छः इंच और इसमें लगभग मेरी पट्टी का यूज़ हुआ डेढ़ मीटर लगभग पट्टी का यूज़ हुआ और डेढ़ मीटर की लेंथ ही मैं यहाँ पे डोरी का यूज़ करूँगी। अब पट्टी पे अच्छे से प्रेस कर लीजिए और दो दो इंच के टुकड़े इस तरीके से हम पट्टियों के कट कर लेंगे।
सभी जो टुकड़े हैं उनको साइड करते हुए अब ले लेंगे अपनी नेक लाइन। नेक लाइन में आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने बिल्कुल किनारे पे सिलाई लगाई है। ये देखिए बिल्कुल किनारे पे सिलाई लगानी है, बुकरम को नहीं दबाना है। इससे क्या होगा, दूसरी साइड हमें पता लग जाएगा इसका एज कहाँ पे है। इस तरीके से किनारी हमें पता रहेगी। इसी के ऊपर हमने अब loops लगाने हैं। जो हमने पट्टी के टुकड़े कट किए हैं उसको बीचों बीच इस तरीके से फोल्ड करेंगे, लूप बना लेंगे और जो बंद साइड होगी लूप की उसे हम राइट साइड रखते जाएंगे। और जहाँ पे हमने सिलाई लगाई है किनारे पे और बिल्कुल उसी किनारे पे हमें अब loops भी लगाने हैं। यहाँ पे loops को मैंने हाफ हाफ इंच गैप पे लगाया है, यानी जितनी हमारे लूप की चौड़ाई है बिल्कुल उतना ही गैप और फिर से लूप और उतना ही गैप। इसी तरीके से नेक के पूरे राउंड सर्कल में हमें loops को लगाना है। आप चाहें तो यहाँ पे आप लूप का गैप भी बढ़ा सकते हैं और भी कम कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसको बराबर यहाँ पे गैप बिल्कुल लूप जितनी ही चौड़ाई का यहाँ पे मैंने गैप रखा है और गोलाई में अच्छे से loops को लगा दिया है। अब इसको हम अटैच करेंगे अपनी कुर्ती के ऊपर। कुर्ती के शोल्डर को पहले ही अटैच कर लेंगे, आप देख सकते हैं। अब इसका ये देख लीजिए फ्रंट कौन सा है, बैक कौन सा है। फ्रंट मैंने अपनी तरफ रखा है और बैक दूसरी तरफ है। इसका बीच में मैंने कट भी लगा दिया है ताकि इसका सेंटर मुझे पता रहे। यहाँ पे आप इस तरीके से मार्किंग भी कर सकते हैं। अब नेक लाइन लेंगे, इसको इस तरीके से उल्टा करके रखेंगे। अब जो इस पे मैंने लाइंस ड्रॉ की हैं, ये देखिए, पहले तो इसको फ्रंट पे फ्रंट साइड रखेंगे और बैक साइड का नेक हम बैक साइड रखेंगे। और जो इसका सेंटर यहाँ पे शोल्डर पे मैंने लगाया है उसको बिल्कुल शोल्डर की सिलाई पे रखेंगे। अब नेकलाइन को भी इसी तरीके से सेंटर में यहाँ पे कट लगा देंगे ताकि हमारा नेकलाइन बिल्कुल सेंटर में अटैच हो जाए अच्छे से। अब नीचे वाले कट से इसको मैच करेंगे, बिल्कुल सेंटर में अपने नेक को रखेंगे और सेंटर में एक सिलाई लगाते हुए अपने नेक को कुर्ती के साथ अटैच कर लेंगे। यहाँ पे आप चाहे तो पिंस का भी यूज़ कर सकते हैं। अब यहीं से सिलाई को घुमाते हुए अपनी पूरी नेक लाइन पे सिलाई लगाएंगे बिल्कुल किनारे पे, और loops को अच्छे से ध्यान से रखना है ताकि loops आपका अंदर ना दब जाए या फिर एक्स्ट्रा लूप का जो अंदर वाला टुकड़ा है वो बाहर की तरफ ना आ जाए। loops को अच्छे से एडजस्ट करते इसी तरीके से पूरे नेक लाइन पे गोलाई में हम सिलाई लगाएंगे।
इस तरीके से loops आपके अंडरग्राउंड भी हो जाएँगे और काफ़ी फिनिशिंग से loops अटैच हो जाएँगे। आप देख सकते हैं loops कितने अच्छे से अटैच हो गए हैं। अब अंदर हाफ़ इंच कपड़ा छोड़ेंगे और बाकी सारे कपड़े को हम कटिंग करके बाहर निकाल देंगे। ध्यान से आपको कटिंग करनी है, हाफ हाफ इंच पूरी गोलाई में कपड़े को अंदर छोड़ना है। ये देखिए, अलग करने के बाद यहाँ पे छोटे छोटे स्लिट्स लगाएँगे, पूरी गोलाई में हमें स्लिट्स लगाने हैं। इतने डीप ये स्लिट्स होने चाहिए जिससे आपकी सिलाई कट ना हो जाए। सिलाई को सेफ रखते हुए कट लगाने के बाद हम नेकलाइन को नीचे अंदर वाली साइड फोल्ड करेंगे और हमारे loops बाहर वाली साइड आराम से निकल जाएँगे। अब कच्चे टाके से इस पर सिलाई लगानी है, बाद में इस पर हम तुरपाई करेंगे। पूरे बैक और फ्रंट नेक लाइन पे इसी तरीके से सिलाई लगा देंगे। दोनों नेक लाइन इस तरीके से एक बार में ही अच्छे से रेडी हो जाएँगी। अब बनाएँगे हम लंबी डोरी। तो आपके पास अगर फैब्रिक कम है मेरी तरह तो आप इस तरीके से जॉइंट लगा के भी पट्टी को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर आप स्ट्रेट जॉइंट लगाएँगे तो उससे आपकी डोरी सीधी होने में प्रॉब्लम आएगी। इस तरीके से जो स्लांट होगी हमारी कटिंग उसी को इस तरीके से जोड़ना है और सीधा करेंगे तो हमारी तिरछी पट्टी रेडी है। तो इस तरीके का जॉइंट आपकी कभी भी कैसी भी डोरी आप बना रहे हैं, बारीक या फिर चौड़ी, इस तरीके का जॉइंट आपको कभी भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा। इजीली आप डोरी को सीधा कर सकते हैं। यहाँ पे बिल्कुल बारीक डोरी तैयार करेंगे और इसको सेम उसी तरीके से सीधा करेंगे जैसे हमने पहले भी डोरी को सीधा करा था। सुई के साथ इस तरीके से सुई को दूसरी साइड निकालेंगे और सुई को खींचते हुए अपनी डोरी को सीधा कर लेंगे। यहाँ पे मैंने डेढ़ मीटर की डोरी बनाई है। अगर आपको लंबी डोरी पसंद है तो आप और भी ज़्यादा लंबी बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने सेफ्टी पिन का यूज़ किया है। सेफ्टी पिन को मैंने बारीक डोरी के किनारे पे जॉइंट कर लिया है। फ्रंट नेक लाइन का सेंटर देखते हुए एक साइड से इस तरीके से loops में मैंने डोरी को इंसर्ट करना शुरू किया और इसी तरीके से पूरे सर्कल में डोरी को इंसर्ट करना है और दूसरी साइड से निकाल देना है। आप चाहें तो डोरी का जो ये एंड होगा आप बैक साइड भी रख सकते हैं, आप शोल्डर पे भी रख सकते हैं, जहाँ पे भी आपको इसका स्टाइल क्रिएट करना है आप इसका डोरी का एंड निकाल सकते हैं। अब डोरी को इस तरीके से टाई करेंगे और यहाँ पे आप टसल्स भी बना सकते हैं, आप फैब्रिक से भी कोई लटकन क्रिएट कर सकते हैं या फिर आप रेडीमेड भी यहाँ पे लटकन का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास थे दो पैच, इस तरीके से पैच के बीचों बीच डोरी रखी और यहाँ पे सिलाई लगाते हुए मैंने यहाँ पे टसल बना दिए हैं। नेकलाइन यहाँ पे रेडी है और इसका आप फुल वीडियो देखेंगे हमारे शॉर्ट वीडियोस में, तो कीप वॉचिंग और कमेंट करके ज़रूर बताना आज का डिज़ाइन आपको कैसा लगा। Thank you so much for watching.